Hello students, micro teaching को आज एक नए तरीके से देखते हैं। चार क्वेश्चन लिखे हुए हैं, आप इसे रैपिड फायर क्वेश्चन समझ लें और स्टार्ट करते हैं जल्दी। Most common type of dementia, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है जो कंपटीशन एग्जाम में आता है। आंसर आपको पता लग गया होगा, बहुत तरह के ऑप्शन देता है, Alzheimer disease, Pick's disease, Huntington chorea, parkinsonism जैसे कई कंफ्यूजिंग ऑप्शन वो देता है। ज़्यादातर स्टूडेंट हंटिंगटन कोरिया लगा देते हैं, उन्हें ये नाम अजीब सा लगता है। कई स्टूडेंट्स पार्किंसनिज्म लगा देते हैं क्योंकि उन्हें सुना सुना सा लगता है। मोस्ट कॉमन टाइप का जो डिमेंशिया है, जिसमें डिमेंशिया के पूरे फीचर्स प्रेजेंट होते हैं, वो एक ही डिजीज़ है जिसे शॉर्ट में हम बोलते हैं एडी या अल्जाइमर डिजीज़। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है onset of dementia is. Dementia का ऑनसेट कैसे होता है? दो तरह की बीमारियां आती हैं, डेलीरियम और डिमेंशिया। डेलीरियम जहां अक्यूट होता है, सडन होता है, वह डिमेंशिया क्रोनिक होता है और प्रोग्रेसिव होता है, धीरे धीरे बढ़ता है। दैट मीन्स कि इसका आंसर जाएगा ना अक्यूट ना sudden, gradual, gradual, chronic and progressive. Next question है एगोराफोबिया इज. एगोराफोबिया में fear of open place, fear of crowd, fear of height, fear of stranger, इस तरह के ऑप्शन दे देता है। एगोराफोबिया आप याद रखिएगा, फियर ऑफ ओपन प्लेस। कई बार क्राउड से कंफ्यूजिंग कर देता है, ऑप्शन में एक जगह ओपन प्लेस दे देता है और एक जगह क्राउड दे देता है। क्राउड जरूरी नहीं है कि ओपन प्लेस पर मौजूद हो, क्राउड जरूरी नहीं है। अगर जमीन खाली है, क्राउड नहीं है, तब भी अगर ओपन प्लेस से अगर क्लाइंट को डर लग रहा है तो उसे एगोराफोबिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है most common hallucination seen in delirium. Delirium शब्द आते ही हमारे दिमाग में एक चीज आती है और वो है cloudy of consciousness. Cloudy of consciousness, और जहां भी कॉन्शियसनेस चेंज होगी वहां पर चांसेस कौन से हेलुसिनेशन के ज़्यादा हैं ये बताने की जरूरत नहीं है। जहां कॉन्शियसनेस चेंज होगी वहां विजुअल हेलुसिनेशन के चांसेस ज़्यादा हैं। आई होप कि आपको आज के चारों क्वेश्चन जो हमने स्पीड से देखे समझ में आए होंगे। अगर इनसे रिगार्डिंग कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। इस तरह के और वीडियो चाहते हैं तो रिप्लाई कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you and have a nice day. Good luck.